पंजाब के पूर मुख्य मंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग ने दावा किया कि नवजोद सिंग से दूशरण जी चन्नी पर हावी होना चाहते थे लेकिन कोई भी मुख्य मंत्री इसे सहन नहीं कर सकता अमरिंदर सिंग ने कहा एक सीम को राज चलाने के लिए पूरी छूट दी जानी चाहिए पंजाब कॉंग्रेस का घमासान कम होता नजर नहीं आ रहा है जब कैप्टन ने पंजाब कॉंग्रेस में राज के एक कैबिनेट मंत्री और पार्टी की तीन अन्य सदस्यों को स्कीफा देते देखा तो अमरिंदर सिंग ने इंडिया तुडे टीवी से बात करते हुए कहा सिद्धू चन्नी पर हावी होना चाहते थे और कोई भी मुख्य मंत्री इसे सहन नहीं कर सकता उन्होंने आगे कहा राज चलाने के लिए किसी को पूरी छूट दी जानी चाहिए अगर सिद्धू को लगता है कि वो चन्नी के जरिये सरकार चलाएंगे तो प्रती क्रिया स्वाभाविक रूप से इस तरह ही होगी मैंने इस्तीफे का पत्र देखा, मुझे पता चला कि वो दूसरी पार्टी ओं में भी लोगों से बात कर रहे है कैप्टर ने खुद के किसी दूसरी पार्टी में शामिल होने की बात को खारिज कर दिया है उन्हें कहा कि वो अगले मुख्यमंत्री के लिए अपना कपूर्थरा आवास खाली करने के लिए दिल्ली आये थे.